नमस्कार, TV9 डिजिटल में आपका स्वागत है और मैं हूं कार्तिकेय शर्मा और हम बात करेंगे पंजाब की। जी हां, जिस तरीके से चुनाव पास आ रहे हैं, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब में डेवलपमेंट तेज हो गए हैं, राजनीतिक हलचल तेज हो गई है और आज एक राजनीतिक हलचल पंजाब में हुई। जी हां, पंजाब में इस बात की घोषणा हुई कि अमरिंदर सिंह और भारतीय जनता पार्टी मिलकर विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे। बाकायदा गजेंद्र सिंह ने वहां जाके, जो यहाँ वाटर मिनिस्टर हैं, उन्होंने उसकी घोषणा की, मुलाकात
में पावरफुल हो और बीजेपी को भी पंजाब में अमरिंदर सिंह की जरूरत थी, क्योंकि अकाली से उनका गठबंधन टूट गया था। अकाली के सहारे ही बीजेपी लंबे समय से वहां पॉलिटिक्स करती नजर आई है। अब जिस तरह से अमरिंदर सिंह का नाता टूटा Congress से, उसके बाद वो अमित शाह से मिले और वो बार-बार ये कह रहे थे कि किसानों के पक्ष में अगर केंद्र सरकार फैसले लेती है तो वो गठबंधन कर सकते हैं। ये इशारा उन्होंने पहले ही कर दिया था और जब उन्होंने Congress पार्टी छोड़ा उसके बाद ये कयास लगाए जाने लगे कि अमरिंदर बीजेपी के पाले में जा सकते हैं। अब इंटरेस्टिंग पहलू इसमें ये दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि आज जब गठबंधन का अनाउंसमेंट हुआ है उसके बाद अमरिंदर सिंह ने ये भी कह दिया कि पहले अकाली दल, दल राज्य में सीनियर पार्टी के तौर पर होती थी, बीजेपी जूनियर होती थी, लेकिन हम बीजेपी को सीनियर पार्टी मानेंगे, मतलब ज़्यादा सीटों पे लड़ाएंगे। पर उन्होंने ये साफ नहीं किया कि कौन सी सीटों से कौन लड़ेगा। उन्होंने ये कहा कि विनेबिलिटी फैक्टर होगा सबसे बड़ा कि कौन कहां से लड़ेगा, पर यह तय है कि अमरिंदर बीजेपी और एक और फैक्शन जो कि अकाली दल का आ, से जो अलग फैक्शन है वो इनके साथ आएगा और तीनों मिलकर के चुनाव लड़ने वाले हैं।
आप कह रहे हैं तीनों मिलकर चुनाव लड़ेंगे, लेकिन अमरिंदर सिंह इतना बड़ा पॉलिटिकल सैक्रिफाइस क्यों करेंगे कि भारतीय जनता पार्टी को बड़ी पार्टी बना दें? बीजेपी को अकाली दल 20 से ज़्यादा सीट नहीं देते थे, 20 में से 18 सीटें मिलती थी तो बहुत बड़ी बात हो जाती थी। अब आप कह रहे हैं कि भाई उनको ज़्यादा सीटों पर लड़ाया जाएगा, ये क्यों?
देखिए, अभी हाल फिलहाल ही अमरिंदर सिंह ने अपने पार्टी का अनाउंसमेंट किया है। अब जो टर्म्स कंडीशन पर्दे के पीछे क्या बात हुई है वो एक अलग बात है, पर अमरिंदर सिंह को बीजेपी की जरूरत है और इसकी बड़ी वजह यह है कि जिस तरह से वो बार-बार कहते रहे कि Congress में उनका अपमान हुआ है, जिस तरह से अपमानित करके Congress ने निकाला है, Congress लेजिस्लेटर, लेजिस्लेचर पार्टी के मीटिंग से ठीक पहले उनको रिजाइन करने के लिए कंपेल किया गया। सिद्धू लगातार उनके खिलाफ हमलावर रहे।
एक मिनट रोकना चाहूंगा, तो आप क्या ये कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी को अपना पोस्टर बॉय मिल गया है और अमरिंदर सिंह को हर डिस्ट्रिक्ट में एक ऑफिस मिल गया है जो भारतीय जनता पार्टी हुआ, इतना तो होगा होगा बीजेपी का।
निश्चित तौर पर दोनों एक दूसरे की जरूरत है। अभी वहां पर बीजेपी को भी गांव-गांव तक पहुंचने के लिए, Amarinder Singh की ज़रूरत है, क्योंकि अमरिंदर सिंह पिछले दो टर्म से वहां के सीएम रहे हैं। गांव में बीजेपी की कोई ज़्यादा पहुंच नहीं है, खासतौर पे जब से अकाली दल से उनका दुराव हुआ है। तो बीजेपी की ज़रूरत ये ज़रूर है। अब छोटा और बड़ा दल का मतलब ये नहीं होता कि इनको 20 सीट मिले, उनको ज़्यादा सीट मिले, हो सकता है 19-20 का फर्क हो, लेकिन रेस्पेक्टेबल सीट बीजेपी को ये देने की बात कह रहे हैं।
लेकिन एक चीज़ बताइए, जब भी इस तरह का गठजोड़ होता है, केमिस्ट्री होती है, एक एक जिसे कहते हैं ऑर्गेनिक तालमेल होता है, यहाँ गठजोड़ किस चीज़ का हो रहा है, कौन सा वोट को किसके साथ मिल रहा है?
देखिए, एक बात बहुत साफ इन्होंने कह दिया, विनेबिलिटी फैक्टर होगा। और जाहिर तौर पर अमरिंदर सिंह ने अपनी पारी खेल ली है। तीन बार वो Congress के अध्यक्ष रहे, दो बार वो चीफ मिनिस्टर रहे। मुझे ऐसा समझ में आता है कि अमरिंदर सिंह के दिमाग में कि किसी भी तरह से Congress की सत्ता वापस ना आए, उन्होंने यहां तक कह दिया।
ये शब्द इस्तेमाल करना चाहे?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मुझे ये साफ दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि ये देखिए, एक बात तो साफ है कि जिस तरीके से वो बीजेपी के साथ आएंगे, तीनों कृषि कानून से पहले ही ये अनाउंस कर दिया था, शायद इसलिए कि अगर बीजेपी वापस ये कानून नहीं लेती तो वहां पर पैर जमाना क्या, लोगों के बीच जाना मुश्किल हो जाता, अमरिंदर अमरिंदर सिंह के लिए फेस सेविंग करना मुश्किल हो जाता।
हम्म हम्म
लेकिन जैसे ही कानून वापस लिया, ये देखिए दोनों का अलायंस सामने आ गया है। तो जाहिर तौर पर पहली मंशा जो मुझे दिखाई पड़ती है वो ये है कि Congress को भारी नुकसान पहुंचाया जाए, और बीजेपी को ये दिखाई पड़ता है क्योंकि अमरिंदर सिंह से बीजेपी के रिश्ते शुरू से ही अच्छे रहे हैं।
ये तो ये तो ये तो पंकज ये तो पंकज मुझे वैसे ही लग रहा है कि डूबते हुए को तिनके का सहारा, तो दो डूबते हुए को दो तिनके मिल रहे हैं। मैं मजाक में नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि अगर आप देखिए बात तो कड़वा सच यही है, भारतीय जनता पार्टी पार्टी नहीं है वहाँ। हरियाणा की तरह ऐसा नहीं हुआ है कि मोदी की वेव में वो 2014 का चुनाव जीत जाए जो हुआ था और उनका वर्चस्व बन गया भारतीय जनता पार्टी का। पंजाब का कास्ट और धार्मिक डायनेमिक एकदम अलग है, वहाँ बीजेपी ने एक रोल निभाया है। और जहां तक कैप्टन की बात है, आपने कही दिया, उन्होंने अपनी पारी खेल ली है, ये नाराज होके कर रहे हैं। तो मुझे बताइए, जो ये जो समीकरण बैठ रहा है जिसमें captain plus BJP, Baspa plus Akali और Congress और आप, इसमें चुनाव कैसा होगा? ये तो एकदम फोर कॉर्नर हो गया पंकज।
बहुत इंटरेस्टिंग चुनाव होगा, लेकिन मुझे जो दिखाई पड़ रहा है वो ये दिखाई पड़ रहा है कि बीजेपी डैमेज कंट्रोल बड़ी तेजी से कर रही है। इसका असर सिर्फ आप पंजाब में ही नहीं देखें, इसका असर उत्तराखंड में भी होगा, इसका असर पंजाब के यूपी के तरह है। तो जाहिर तौर पर मुझे बीजेपी इसमें जीतती हुई नजर आ रही है, इस अलायंस की बात करें, क्योंकि पंजाब में एक पैर जमाने का जगह भी मिल गया, दूसरे स्टेट में भी इसका कुछ असर होगा। इसलिए मुझे दिखाई पड़ रहा है बीजेपी के पर्सपेक्टिव से कि बीजेपी ये अलायंस करके एक बड़ा चुनावी दाव खेली है।
नहीं, बात तो आपने ऐसी बोली है मतलब जिससे कि आ, अच्छा लगने लगा। मतलब इससे कहते हैं कि वैसे ही पंजाब का इलेक्शन अगर आप बोले इंटरेस्टिंग है तो पहली चीज़ तो ये कि कवर करने में मज़ा आता है। फिर जब ये फरवरी में मार्च में होता है तो मौसम भी अच्छा होता है। अगर आप मुझसे पूछे कि बाकी सब जगहों से कहाँ जाओगे तो मैं बोलूँगा मैं पंजाब जाऊँगा, क्योंकि वहाँ का खाना भी अच्छा होता है। चाहे अमृतसर जाएँ, पटियाला जाएँ, और मैं नहीं बोलूँगा पंजाब का मतलब बटर चिकन या रोस्टेड चिकन, लेकिन कुलचे से लेके राजमा, मतलब कहने का मतलब पंजाब कवर करने का अपना मज़ा होता है। तो पंकज बता रहे हैं कि कितना इंटरेस्टिंग हो जाएगा, तो वेदर भी अच्छा और खाना भी अच्छा। लेकिन पंकज एक चीज़ बताइए कि इस पूरे प्रकरण में जिसमें बीजेपी और अमरिंदर साथ है, वो तीसरी पार्टी तीसरी पार्टी आप जो बार बार बोल रहे हैं, वो है कौन सी तीसरी पार्टी? अगर है तो कुछ प्रकाश तो डालिए उस पर।
देखिए, अकाली दल का दो ब्रेकअवे फैक्शन है, ढिंडसा ग्रुप का नाम आ रहा है, पर अभी उस नाम का खुलासा नहीं हुआ है, पर यह कयास लगाया जा रहा है कि वो इनके साथ आ सकते हैं।
हम्म
तीसरी पार्टी का नाम लिया, लेकिन उन्होंने खुल करके नहीं कहा कि किसके साथ वो जाने वाले हैं।
हम्म
पर यह कार्तिकेय बहुत दिलचस्प होगा, क्योंकि इस बार चुनाव दो पार्टी के बीच में नहीं होगा। वहाँ अकाली दल भी उतनी ताकतवर नजर आ रही है। अगर अकाली दल और बसपा का के अलायंस की बात करें, आप पार्टी पूरी तरह से पैर जमा चुकी है, Congress वहाँ की रूलिंग पार्टी है, नवजोत सिंह सिद्धू अध्यक्ष हैं और उन्होंने एक दलित को सीएम बनाया है, और साथ ही साथ बीजेपी अमरिंदर सिंह के सहारे वहाँ क्या कर पाती है ये भी देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि किसी भी स्टेट इलेक्शन में अगर केंद्र की रूलिंग पार्टी नजर नहीं आती तो इलेक्शन मजेदार नहीं होता, लेकिन इस बार ऐसा दिखाई पड़ रहा है कि चारों के बीच में जबरदस्त मुकाबला होने जा रहा है।
पॉलिटिकल चकदे फट्टे हो गया।
बिल्कुल, इससे इससे एकदम इनकार नहीं किया जा सकता।
हाँ, तो देखिए पंकज कह रहे हैं कि पॉलिटिकल चकदे फट्टे हो गया। कहने का मतलब है कि चार ग्रुप तैयार हो गए हैं। एक तरफ अकालीज हैं जिनके साथ बसपा है, दूसरी तरफ Congress पार्टी है, वो भी लोगों को ले रही है। अभी उतनी कमज़ोर नहीं जितना माना जा रहा है। जो लोग आ रहे हैं Congress पे ज़्यादा आ रहे हैं। तीसरी आम आदमी पार्टी है, वो हर चीज़ फ्री में बांटने की बात कर रही है। कभी बिजली की बात होती है, कभी महिला रोजगार की बात होती है, तो उसने थोड़ा बीजेपी थोड़ा Congress से ले लिया है। वो भी समझ गई है कि उसको फ्रीबीज के बारे में बात करनी होगी। और मैदान में फिर आखिर में भारतीय जनता पार्टी और अमरिंदर सिंह भी सामने आ गए। आना तो था लेकिन एक अलायंस के सामने आए हैं साथ। तो इससे पंजाब का चुनाव पहले कहते थे ना कि टू वे, फिर हुआ सत्रह में थ्री वे, अब हो गया फोर वे, अब चौकोर हो गया है पंजाब का चुनाव। तो इस आखिरी सवाल आपसे, इस चौकोर पंजाब के चुनाव में, इस चौकोर बर्तन में खीर पकेगी या खिचड़ी?
देखिए, ये तो वहाँ की जनता डिसाइड करेगी, लेकिन मुकाबला बेहद दिलचस्प होने वाला है।
नहीं नहीं, खीर पकेगी या खिचड़ी? मुझे तो डर है कि चौकोर बर्तन में खिचड़ी ना पक जाए।
हो सकता है अगर जनता अपने दिमाग से तय नहीं कर पाए कि किसको सत्ता में बिठाना है, तो खिचड़ी भी पक सकती है।
स्पॉइल्ड फॉर चॉइस, बहुत सारे वो हो गए। हाँ,
ये ये हो सकता है, पर अब फिर पर इतना कहा जा सकता है कि मुकाबला चौतरफा है और दिलचस्प होने वाला है।
देखिए, मैंने पंकज से पूछा था कि खीर बनेगी खिचड़ी, और चौकोर बर्तन में तो पंकज जवाब नहीं दे रहे हैं। इसका मतलब है खीर और खिचड़ी के बीच खींचतान है, खिचड़ी भी बन सकती है और खीर भी बन सकती है। वो खीर किसके लिए पकेगी और कौन वो पूरा बर्तन लेकर जाएगा मर्तबान, या खिचड़ी पकेगी जैसे 2005 में बिहार में हो गई थी और उसके बाद बाकायदा दोबारा से चुनाव करने पड़ते, दूर की कौड़ी है। पर मोटा मोटी बात है, अमरिंदर सिंह और भारतीय जनता पार्टी साथ चुनाव लड़ेंगे, इन्होंने तय किया। और जैसे पंकज ने बताया, ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि बीजेपी बिग ब्रदरली रोल में आएगी पंजाब में, जो एक वो छोटे भाई के रोल में रही है पिछले तीस तीस साल, अब वो बिग ब्रदरली रोल पे आएगी। यही मैं कहूँगा इस खबर, इस पूरे डेवलपमेंट की सबसे महत्वपूर्ण कड़ी है। तो पंकज, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। तो आप देख रहे थे हमारी खास पेशकश पंजाब के ऊपर। हम फिर लौटेंगे जब कोई और डेवलपमेंट होगा पंजाब, उत्तर प्रदेश, गोवा, मणिपुर या उत्तराखंड को लेकर। आज के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहें TV9 डिजिटल।
देश बनता है अपने नागरिकों से। ऐसे नागरिक जो अधिकार के साथ कर्तव्य पर भी ध्यान दें, जो सच्चाई का आदर करें, लेकिन असत्य से लड़ना भी सीखें, जो सिर्फ जानकार न बने बल्कि जागरूक भी रहें। इस काम में TV9 डिजिटल है आपका मददगार लगातार, ताकि आप भीड़ का हिस्सा न बने बल्कि राह दिखाएं भीड़ को। देखते रहिए TV9 डिजिटल।